नमस्कार, आपका एक बार फिर से स्वागत है Truth Of Life जीवन का सत्य में Astro Vinita के साथ। आज हम बात करने जा रहे हैं पांचवें navratri की, जिसमें हम पूजा करते हैं Maa Skandmata की। स्कंद माता की पूजा की जाती है और स्कंद भगवान कार्तिकेय की माँ, माँ गौरी की पूजा की जाती है। और ऐसा माना जाता है कि जो स्कंद माता है, अगर आप पांचवें navratri स्कंद माता की पूजा करते हैं तो आपको जीवन में मोक्ष की प्राप्ति होती है। देखिए, जो मोक्ष प्राप्ति होती है वो जीवन में हर मनुष्य का एक ध्येय होता है, एक टारगेट होता है, एक मंजिल होती है कि जीवन के अंत में हमें मोक्ष जरूर प्राप्त हो जाए, ताकि दोबारा इस दुनिया में जो आने जाने का सिस्टम है, जो हम आते हैं, हम जीवन में जन्म लेते हैं दुनिया में, फिर हम अपना बचपन देखते हैं, युवावस्था देखते हैं, बुढ़ापे में जाते हैं और फिर हमारी मृत्यु होती है अपने कर्मों को भोग के, फिर हम अलग अलग योनियों में घूमते हुए फिर हम जब दोबारा मनुष्य का रूप लेते हैं तो हमारी ईश्वर से प्रार्थना होती है और हम ईश्वर से प्रार्थना करके अच्छे कर्म करने की कोशिश करते हैं जिससे हमें अंत में मोक्ष की प्राप्ति हो जाए। हमारा इस जीवन में दोबारा आने का कोई भी सिस्टम नहीं रहे, कोई भी ऐसा कार्य अधूरा ना रह जाए जिसकी वजह से हमें इस जीवन में दोबारा जन्म लेना पड़े। देखिए, ऐसा मानना है कि जब भी हम कुछ भी अधूरा छोड़ के जाते हैं, कुछ भी कोई काम अधूरा छोड़ के जाते हैं, तो जीवन में उस कार्य को पूरा करने के लिए अवश्य आना पड़ता है। अगर हमने जीवन में बहुत सारे पाप करे हैं, बहुत पाप करे हैं और उसके बाद हमारी मृत्यु हो जाती है जल्दी से, तो पापों का भोग तो कहीं ना कहीं रह गया ना, तो उसके लिए फिर हम दोबारा इस दुनिया में जन्म लेते हैं और फिर अपना जीवन यापन करते हैं दुखों में, कष्टों में। तो कहते हैं इंसान अच्छे कर्म करता है, अच्छी योनि में जाता है, अच्छे कर्म करने चाहिए और ईश्वर से मोक्ष प्राप्ति के लिए प्रार्थना करनी चाहिए कि दोबारा हमारा इस दुनिया में जन्म ना हो। तो इसके लिए हम पंचम navratri पे, पांचवें navratri पे माँ स्कंद माता की पूजा करते हैं। स्कंद माता भगवान कार्तिकेय की माँ है। इन्होंने भगवान कार्तिकेय को अपनी गोद में बिठा रखा है। कहते हैं स्कंद भगवान को इन्होंने अपनी गोद में बिठा रखा है। जो माँ की तस्वीर है, जो स्वरूप है, उसमें माँ ने स्कंद भगवान को अपनी गोद में बिठा रखा है। और ये मोक्ष के साथ साथ हमें और भी कई तरह की बहुत सुख देती है, हमें समृद्धि देती है, ऐश्वर्य देती है, सौभाग्य देती है। पर मेन इनकी जो पूजा हम करते हैं वो इसी भाव से करते हैं कि हमें इस दुनिया में दोबारा जन्म ना लेना पड़े और हमें अंत में मोक्ष की प्राप्ति हो। तो जो भी जातक जातिकाएं सभी navratri रखते हैं, माँ की उपासना करते हैं, माँ को अपने घर में आमंत्रित करते हैं और माँ स्वयं उनके घर में पधारती हैं, तो उनको पांचवी navratri पे स्कंद माता की पूजा करनी चाहिए। और स्कंद माता को जो विशेष प्रिय है वो है केले का भोग। देखिए, केले का भोग लगाइए माँ को, अपनी इच्छा माँ के सामने रखिए। और कहते हैं अगर हमारा मन निर्मल है, कोमल है, हमारी भावनाएं अच्छी हैं, हमारी भावनाएं पवित्र हैं, तो आप मान के चलिए कि माँ हमारे जीवन में बहुत सी खुशियां लाती हैं। तो पांचवें navratri वाले दिन माँ स्कंद माता को केले का भोग लगाइए, अपने जीवन में खुशियां लाइए, संपन्नता लाइए। और कहते हैं कि अंतिम समय में मोक्ष को प्राप्त करना सबका ध्येय होता है। तो ईश्वर से प्रार्थना करते हुए, माँ से प्रार्थना करते हुए कहिए कि हम इस तरह के अच्छे कर्म करें कि हमें अंत में मोक्ष की प्राप्ति हो। अगर आपके जीवन में कहीं भी परेशानी आ रही है सूर्यदेव से संबंधित, सूर्यदेव हमारे जीवन में किस प्रकार की परेशानियां देते हैं? मान सम्मान में कमी देते हैं, पिता से संबंध अच्छे नहीं होते हैं, शारीरिक तौर पे हम उतने स्वस्थ नहीं होते हैं। क्योंकि देखिए, जिनका भी सूर्य अच्छा होता है कुंडली में, सबसे पहले तो मान के चलिए उनका इम्यून सिस्टम बहुत अच्छा होता है, रोग प्रतिरोधक क्षमता बहुत ही ज्यादा अच्छी होती है, पिता से संबंध बहुत अच्छे होते हैं, मान सम्मान उनका समाज में बहुत अच्छा होता है, प्रतिष्ठित होते हैं, लोग उनको जानते हैं। अगर जीवन में कहीं इस प्रकार की परेशानियां भी महसूस कर रहे हैं, सूर्यदेव से संबंधित आपको बहुत अनुकूल रिजल्ट्स नहीं मिल रहे हैं, नहीं मिल रहे हैं अच्छे परिणाम, तो माँ स्कंद माता की पूजा कीजिए, स्कंद माता की उपासना कीजिए, आराधना कीजिए। और सूर्य देव से मिल रहे अशुभ परिणाम, अगर आपकी कुंडली में सूर्य देव की महादशा चल रही है, अंतर्दशा चल रही है, प्रत्यंतर चल रहा है, और या कहीं सूर्यदेव आपकी कुंडली में अशुभ स्थिति में बैठे हैं, तो उस समय स्कंद माता की पूजा करना भी कहीं ना कहीं सूर्यदेव को आपकी कुंडली में अनुकूल करता है। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। नमस्कार, जय माता दी।